Hello friends, kitchen by Snehal में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और डाइजेस्टिव apple raita की रेसिपी। इसे बनाने में आपको बहुत कम समय लगेगा और बहुत कम मेहनत में आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के मज़ेदार apple raita की रेसिपी के लिए। apple raita बनाने के लिए एक मिक्सिंग बाउल में हम चार बड़े चम्मच दही डाल देंगे। तो आप घर पे बना हुआ दही का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बाज़ार के दही का भी इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे घर पे बना हुआ दही का इस्तेमाल किया है। इसे हम किसी भी विस्कर या फिर चम्मच की मदद से इस तरह से फेंट लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना हो। तो यहाँ पे हमारा जो दही है बहुत ही स्मूथ टेक्सचर में आ गया है। इसी तरह से हमें दही का टेक्सचर चाहिए। इसमें मैं अब डाल दूंगी एक हरी मिर्च, जिसे मैंने बहुत ही बारीक टुकड़ों में कट करके ले लिया है, एकदम फाइनली चॉप किया है। यहीं पे डाल देंगे ग्रेटेड जिंजर, तो आधे इंच अदरक को घिस के मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। एक चौथाई छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पे काला नमक डाल देंगे और चुटकी भर यहाँ पे डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये सारे मसाले को डाल दिया है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे बारीक कटे हुए apple. तो यहाँ पे आधे कप apple का इस्तेमाल किया है मैंने। सेब को मैंने धो के पोंछ के बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। मैंने यहाँ पे इसे कट करते समय इसका छिलका नहीं हटाया है। तो यहाँ पे इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि ये जो दही और मसाले वगैरह है इसके ऊपर अच्छी तरह से कोट हो जाए। अब हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे आधा छोटे चम्मच के करीब चीनी डाल दें और एक चौथाई छोटे चम्मच से भी थोड़ा सा कम नमक का इस्तेमाल करें। यहाँ पे नमक का इस्तेमाल हिसाब से करें क्योंकि हमने इसमें चाट मसाला डाला है, उसमें भी नमक होता है और यहाँ पे काला नमक का भी इस्तेमाल किया है हमने। यहीं पे डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, जिससे कि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे धनिया पत्ता डाल के इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर दे और ये हमारा मज़ेदार apple raita बनके तैयार है। तो यहाँ पे मैं इसे एक सर्विंग बाउल में सर्व कर देती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार बना है ये raita. खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और दिखने में ही अच्छा लगे इसके लिए मैं यहाँ पे ये थोड़े से apple पीसेस रख के इसे डेकोरेट कर देती हूँ और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता रख के आप इसे सर्व करें। तो आप भी एक बार इस apple raita की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।